इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 29 अगर्ष्थ 2022 अश्वास की घुष्णा करता हूं कि मैं घुष्णा करता हूं कि इश्वर सब कुछ एक साथ मेरे भड़े के लिए कान कर रहे हैं उसके पास मेरे जीवन के लिए कुछ चीजें हो सकती है निकिन मुझे चिंता नहीं है मैं जानता हूं कि सारे कुड़े अभी यहां नहीं हैं सब एक साथ आ रहे है और सब कुछ समझ में आता है। मैं देख रहा हूं कि परमेश्वर की अद्बुट लोजना मुझे ऐसी जगह ले जा रही है जिसकी मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। यह परी घुश्मा है। दीव्य स्वास्त की स्विकार हूं। मैं पिश्वर की दीव्यत्रक्रति का सरभागी हूं। मैं उन से अभी भाज्य हूं। मैं स्वास्त, शांति, आनंद और भोग्स के सभी लाभों का आनंद लेता हूं। तुकि जो महां है वो मुझपे रहता हैử मैं हर दिन परकाश के महार के चलता हूं और यह प्रकाश मेरे स्वास्त और मेरी चंता करने वाले अर्चिफ को चमकता है कामिन bisa juon मेरे पास वहMP और जो मैं के अंधर येस्व के नाम में मैं मजबुध हूं मैं सस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशित हूँ, मैं सतंत्र हूँ, मैं ईश्वर का प्रिय हूँ, मैं ईश्वर और मानोजाती का कृपा पाता हूँ, मैं वही बोलता हूँ, जो मैं देखना चाहता हूँ, ना कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अ मात्रा में परिपन करता हूँ मैं प्रभू में रस और हरे रम से भरा हुआ हूँ और बढ़ापे में भी पत्ता जाव और पत्ता नहीं है और जो मत भी मैं करता हूँ वह एशु के नाम में सम्रत होता है चीज़े हमेशा मेरे लिए एशु के नाम में काम कर रही है मैं बसी एशु में हर आध्यात्मिक आशिर्वात का प्राप करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक और इस शरील मेरते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को निर्देश देती है, मेरा अंतरमन सुनता है, प्राम्त करता है, और मेरे शरीर को निर्देश देती है, और मेरा शरीर पालत करता है, एशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ, निश्वर का अभिनासिक जीवन, मेरे जीवन में हमेशा स मैं अपने मनभाव से बात करता हूँ परिपूर्ण बनो मसी के मनभाव की तरह और मैं तुमें परमेश्वर के वचन से संद्रेखित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने स्नायो और लशोसे जीवन बोता हूँ मैं अपनी मान्स पूसों और स्नायो बंधन को टाकत मोता हूँ मैं अपने दिन से जीवन सक्ती बूता हूँ मैं अपने फेफ्रो और उत्रोसे सामाने विंटिलेशन और परफूसन बरबाण की ति Sat braucht करता हूँ मैं अपनी किटनी, लीवर और अतनाशे को पूनता बोता हूँ, मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरे अडिया, जोड और कैटिलेज, संरेखित, मजबूत और फिड़ है, मेरे पूरे पूपरी और मिचले अंग, उतकृष सुप से कारे करते हैं, मेरे आखे स्पास्ट लिवसे और पूरे तरस लेती हैं, और मेरे कान काम करते हैं भैतरी, मेरी तचा एक नवचासी सुप, और इस्वर की सुंदरता की तरह चिकनी स्वस्त है, मेरे बालों के रूम करस्टे हैं, मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आज्या देता हूँ, और जहां पृद्धी क अशकता होती है, मैं अपने रूम में भी कास छोड़ता हूँ, मेरे दाथ, हसुड़े, स्वस्त और मजबूत हैं, और परिपूर्ण है, मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जिसम हैं, और अपने कारियों को सामाने शिष्ट उत्पार, नेमित रूप से कुछ सर्जित होते हैं, मैं खाने, तक्रीक, मीडिया, सिथिल्ता, गफशक, आलस्य, अधिक नीन, सुस्ती और पाध्यकारी खरिदारी में, सभी प्रकार के बैसनों, सराव, निकोटीन, ट्रक्स, द्वीधातुमान, अक्तदि भोग क कहत करता हूं, और मशी की आग्यकारिता मिलता हूं, जैसा एशु वैसा ही हुए, इश्व ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसलिए खाद्य पदार्तों, ढूल, जानबरों, आधि, अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है, इसलिए मुझे इन सारे चीदों पर अधिकार निया है, मेरा प्रजलन तंत्र पर्याप्त मात्रा में और अच्छी गति शिरता वाले सुक्राणों का पुत्पादन और जमा कर रहा है, मेरा प्रजलन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकां पर पुत्पादन कर रहा है, जन्म तक भून क कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशिका पूर्णता में कार्य करता है जिसके लिए ईश्व ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रिती को एश्व के नाम पर मना करता हूं आमिन मेरा संपुर्ण मानष्षरी रचना विज्याद, जया पचय और शरी ग्रिया विज्याद, मसी येशु में परिपूर्ण है, महिमा, हालेलुया, आमिन पिता इसवर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र आख्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ सालों